प्राणधार सुंदर साथ जी, अचानक जब हम सुनते हैं कि अमुक सुंदर साथ का धाम गमन हो गया है तो हम दुखी हो जाते हैं। स्वाभाविक है, संसार में जिसने तन धारण किया है उसे अपने देह का त्याग अवश्य करना पड़ेगा। किंतु ये तो स्वप्न की बुद्धि के भी ग्रंथ कहते हैं, हम देह नहीं है, देही है। हम शरीर नहीं है, आत्मा है। वायु अनलम अमृतम अथिदम शरीरम भस्मांतम। शरीर नश्वर है और जो हमारी आत्मा है अखंड है। यह ज्ञान तारतम्य ज्ञान के अवतरण से पहले Veda आदि में स्पष्ट था, किंतु हम तारतम्य ज्ञान को ग्रहण करने के पश्चात धामगमन शब्द से बहुत घबरा जाते हैं। सोचते हैं कि क्या हम मर जाएंगे। मृत्यु तो भयावह होती है, सुनने में भी, देखने में भी। जहाँ किसी के घर मृत्यु होती है वहाँ विलाप करते हुए लोगों को देखा जा सकता है। और ये बहुत कष्ट साध्य स्थिति होती है जब हमारे बीच में रहता हुआ कोई व्यक्ति पंचभौतिक तन को छोड़कर हमसे अलग हो जाता है। किंतु ब्रह्मज्ञान एक ऐसी विधा है जिसमें सीधे कहा जाता है, श्री मोहम्मद का मोमनो सुनो मेरे वतनी यार, खसम करावे कुर्बानियाँ आओ मैं मारे किलार। मैं को मारने के मार्ग पर चलने के लिए हमको कहा जा रहा है। और स्पष्ट कहा गया है, जो पहले आप मुर्दे हुए तीन दूनी करी मुर्दार, हक तरफ हुए जीवते उड़ पहुंचे नूर के पार। मरने के लिए कहा जा रहा है। मरने का तात्पर्य यहाँ शमशान में चले जाना नहीं है। जीवते मारी आपको, जीते जी मर जाना। जीते जी मरने का तात्पर्य क्या है? हम शरीर नहीं है, शरीर से परे हम हैं। हमारा निज स्वरूप इस पंचभौतिक शरीर से परे है। हम इस शरीर को खिलाते पिलाते हैं, शरीर को सुलाते हैं, हम जो हैं इस शरीर से परे हैं। हम रहते हैं शरीर में। जो पहले आप मुर्दे हुए तीन दुनी करीब मुर्दार, हक तरफ हुए जीवते उड़ पहुंचे नूर के पार। चौपाई का से क्या है? हक तरफ हुए जीवते, जब तक हम संसार की तरफ से जीवित हैं, हम इतने सुंदर हैं, हम इतने धनवान हैं, इतने बुद्धिमान हैं, इतनी प्रतिष्ठा वाले हैं, तब तो हम एक कहा जा सकता है राज्य की तरफ से हम जागृत नहीं है, मरे हुए हैं। किंतु जब संसार की तरफ से मर गए, संसार की तरफ से मरने का तात्पर्य क्या है? हम निज स्वरूप में स्थित हो जाएं, जो हमारा निज स्वरूप है। ये पंचभूतात्मक जो तन दिख रहा है ये हमारा निज स्वरूप नहीं है, ये तो पंचभूतों ने धारण कर रखा है।
और इसके अंदर जीव बैठा है, जीव के ऊपर बैठकर हमारी आत्मा खेल को देख रही है। यदि हम मैं और मेरे के चिंतन में फंस जाएंगे, मैं शरीर हूं और मेरे शरीर से संबंधित जितने हैं, हम क्या कहते हैं, ये हमारे माता पिता हैं, ये हमारे बाल बच्चे हैं, ये हमारे संगे संबंधी है, ये हमारा कुल कुटुंब है, ये हमारा वैभव है। ये क्या है? मैं और मेरे का एक बंधन है जो इस जीव ने अहंग ले रखा है शरीर और संसार का। यही एक सबसे बड़ा पर्दा है और इस पर्दे को हटाए बिना प्रीतम से मिलन कैसे हो सकता है? जो पहले आप मुर्दे हुए तीन दूनी करी मुर्दार, हक तरफ हुए जीवते उड़ पहुंचे नूर के पार। हमारी सुरता अक्षर धा अक्षर से परे, बेहद से परे होकर कैसे परम धाम जाएगी? जब संपूर्ण वाणी का अवतरण हो गया, मार्फत सागर का अवतरण भी हो गया, तो सब सुंदर साथ को सिखापन देने के लिए महामती जी स्वयं ध्यान में बैठ गए और ये प्रकरण उतरने लगे कि सैया हम धाम चले, जो आओ सो आयु, पीछे रहे न एक खिन। धाम चलने का तात्पर्य क्या होता है? परम धाम में प्रवेश करना। मैं तो यही कहूँगा आपसे, एक अजीब सी बात आपको लगेगी, आप मरने से क्यों डरते हैं? डेली मरिए, प्रतिदिन मर जाइए। कैसे मरेंगे? चितवनी में मर जाया कीजिए, आपको प्रतिदिन राज्य मिल जाया करेंगे। मेरे कुछ वाक्यों पर चिंतन कीजिए। परम धाम हमारे अंदर है, हम धाम में हैं, धाम हमारा है और हम धाम के हैं। हम हक में, हक हम में। इस चौपाई को यदि हम आत्मसात करें तो क्या कह सकते हैं? हम परम धाम में हैं और परम धाम हमारे अंदर है। सच बात है, हमारे मूल तन परम धाम में है, किंतु सारा परम धाम हमारी आत्मा के हृदय में भी तो बसता है। वेदांत के विद्वानों ने इस बात को संसार को बताना चाहा कि जैसे आकाश में घड़ा है, घड़े में आकाश है, दोनों कथन सत्य है। उसी तरह से हमारी आत्मा का जो मूल स्वरूप है परात्मा, वो मूल वो परम धाम में है। और परम धाम कहाँ बसता है? हमारी आत्मा के धाम हृदय में। ऊपर तले अर्श ने कहा, अर्श का या मोमिन कलू, आत्मा के हृदय में ही तो प्रीतम का वास है। और जब हम मैं और मेरे से परे हो जाते हैं, संसार और संसार के बंधनों से परे हो जाते हैं, तो हम धाम में प्रवेश कर जाते हैं। इसमें डरने की कोई बात नहीं है। हाँ, एक स्वाभाविक स्थूल शरीर की जब मृत्यु होती है, किसी परमहंस का भी जब देह त्याग होता है, तो सभी सुंदर साथ भी लगते हैं, क्योंकि प्रकृति के इस संसार में रहते हुए जिस तन को हम अपनी आंखों से देखते रहते हैं, बातचीत करते रहते हैं, हंसते रहते हैं, अब वो सौभाग्य छिन जाता है।
और उस मृत्यु से सारा संसार भयभीत होता है। बड़े बड़े चक्रवर्ती राजा बड़े बड़े वीर जो दूसरों को मारने में भयभीत नहीं होते, लेकिन जब उनको लगता है कि मैं मरने वाला हूँ, मेरी मौत मेरे पास आ गई है तो कांपने लगते हैं। एक ब्रह्मज्ञानी ही नहीं डरता, अन्यथा सभी डरते हैं। नादिर शाह ने दिल्ली में खून की होली खेली, महमूद गजनवी ने खून की नदी बहा दी, गोरी ने बहा दी, किंतु जब इनके मरने का समय आया तो कांपने लगे। सिकंदर भी मैं मृत्यु के भय से रोने लगा था कि क्या अब मैं मर रहा हूँ, मैं अपने घर जाकर अपनी माँ से भी नहीं मिल सकता। मृत्यु सबको भयभीत करा देती है, किंतु ब्रह्मज्ञानी हँसते हुए शरीर को छोड़ता है। आकाशात पततो वारी सागरम अधिगच्छति। वेदांत के विद्वानों का एक मुख्य वाक्य होता है। आकाश में बादलों से गिरा हुआ जल अंतोगत्वा समुद्र में मिल जाता है। यदि हम सोचें कि हमारा शरीर तो स्वप्नवत है, इस स्वप्नवत शरीर को धारण किया हुआ है हमारी आत्मा ने जीव के माध्यम से। आत्मा जीव के ऊपर बैठकर खेल को देख रही है, किंतु जब वो शरीर और संसार के पर्दे का भेदन कर देगी, इसको हटा देगी, इसके आवरण को हटा देगी, तो क्या होगा? उसे प्रीतम का साक्षात स्वरूप अपनी आत्मा के धाम हृदय में मिल जाएगा। और इसलिए ये प्रकरण अवतरित किए गए चितवनी से संबंधित। प्राय जब अंतर्धान लीला मनाई जाती है, कुछ सुंदर साथ मनाते हैं, उसमें इन प्रकरणों को गाने की परंपरा है। वो सोचते हैं कि Prannath जी धाम चले गए, ये ठीक है, लोक रीति के अनुसार ये लीला कर दी गई, किंतु जो आत्मा के प्रीतम Prannath है, जो महामती जी के धाम में बैठकर लीला कर रहा है आज भी, वो तो कभी भी अपनी आत्माओं से न अलग हुआ न कभी हो सकेगा। और हम भी चाहें कि राज्य से अलग हो जाए तो भी हमें अलग होने का अधिकार नहीं। सूर्य से उसकी उष्मा तो अलग नहीं हो सकती, चंद्रमा से उसकी शीतलता अलग नहीं हो सकती, न उसकी चांदनी अलग हो सकती है, फूल से कोमलता अलग नहीं हो सकती। तो आप कैसे सोच सकते हैं कि आत्मा और परब्रह्म के बीच में वियोग हो जाएगा? यह शरीर साधन है। इस शरीर के प्रति यदि हम मोह रखते हैं तो माया का पर्दा खड़ा होता है। इस शरीर को साधन बनाकर यदि हम प्रतिदिन चितवनी में डूब जाते हैं, ध्यान में डूब जाते हैं, तो क्या होगा? हम प्रतिदिन धाम जा सकते हैं, प्रतिदिन परम धाम के 25 पक्षों को देख सकते हैं, नख से सिख तक युगल स्वरूप की शोभा को देख सकते हैं। किंतु इसके लिए हमें स्वयं को समझना पड़ेगा, विवेक पैदा होना पड़ेगा। वि, विवेक, एक विवेक होता है, एक ज्ञान होता है। हमने धर्म ग्रंथों का अध्ययन कर लिया, Tartam-Vani का अध्ययन कर लिया, तो ज्ञान से हम जानते हैं कि ये संसार नश्वर है, हमें मृत्यु से परे होने के लिए राज्य को हृदय में बसाना होगा। किंतु यदि हमारे अंदर स्वतः ही यह बोध हो जाए कि शरीर तो नश्वर है, संसार भी नश्वर है, हमारा जो स्वरूप है अखंड है और हम कभी जन्मे नहीं, हम मरेंगे भी नहीं, हम जन्म और मृत्यु से सर्वथा परे हैं। मैं Veda के इस उदाहरण को बार बार कहता हूँ, श्रृण्वन्त विश्वे अमृतस्य पुत्र, हे अमृत पुत्र तुम सुनो। अमृत पुत्र कहा गया है। अमृत पुत्र कौन है? जो अमृत से उत्पन्न हुए हैं, जो कभी मृत्यु के बंधन में जाने वाले नहीं है। लेकिन आमतौर से तो यही देखा जाता है कि हर प्राणी काल के गाल में समा रहा है। क्यों समा रहा है? क्योंकि उसने शरीर धारण किया है और पंचभूतों का शरीर यह तो नश्वर है। जब हम अपने स्वरूप में स्थित होते हैं तो मृत्यु का भय नहीं लगता है, और जब हम अपने स्वरूप में स्थित होते हैं तभी प्रीतम का दर्शन भी होता है। संसार में फंसे रहकर, संसार में फंसने का मतलब घर में फंसने से मतलब नहीं है, विवेक दृष्टि से संसार से अलग हो जाना। जब आप चितवनी करते हैं तो आप संसार से अलग हो गए रहते हैं। मैंने चितवनी के प्रारंभ में बताया है कि आप इस तरह से बैठिए कि आपको शरीर का आभास ही न हो कि आपका शरीर है। फिर भौतिक धरातल पर, मानसिक स्तर पर शरीर और संसार से परे हो जाइए। आपके मन में जन्म जन्मांतरों के संस्कार चित्त में उभर रहे हैं, मन संकल्प विकल्प कर रहा है, इससे भी अलग हट जाइए। अपनी आत्मदृष्टि को, अपने आत्मस्वरूप को स्थित कीजिए कि मेरी आत्मा का स्वरूप तो परात्मा का स्वरूप है और मेरी परात्म मूल मिलावे में राज्य के सम्मुख बैठी है। फिर देखिए आपका तन इस संसार में रहेगा कि संसार में रहते हुए भी आप संसार से परे हो गए। और उस अवस्था में क्या करेंगे आप? अपने प्राणेश्वर को देखेंगे, निज स्वरूप को देखेंगे, पच्चीस पक्षियों की शोभा को देखेंगे। यही तो धाम चलना है। ये तो प्रतिदिन कीजिए। मैं कहता हूँ कि शाम को भी आप धाम चले जाइए, सोने से पहले एक बार धाम की झलक पा लीजिए। सवेरे उठिए तो आप निद्रा से आप शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से काफ़ी स्वस्थ रहेंगे, शरीर की थकान मिट गई होगी और उसमें लंबे समय तक, एक घंटे दो घंटे तक जी भरकर परम धाम की शोभा के आनंद में डूबिए। इसलिए डरने की आवश्यकता नहीं है। धाम चलने के जितने प्रकरण हैं सब में यही बताया गया है कि हम संसार से परे होकर कैसे अपने प्राणेश्वर का दर्शन करें। सभी धर्म ग्रंथों का यही सार है। समाज में एक ऐसा भी वर्ग है जो ये मानता है कि हम परम धाम से आए हैं तो परम धाम चले ही जाएंगे, क्या जरूरत है चितवनी करने की, ध्यान की क्या आवश्यकता है। आप सोचिए, हम ये भूल कर देते हैं कि ज्ञान जब तक क्रियात्मक नहीं होता तब तक हमें कोई भी आनंद नहीं मिल सकता।
यह तो बात वैसे ही है कि जैसे एक वृक्ष लगाया जाता है और उसमें फल आ जाए। जब फल आ जाए, खाने का समय हो जाए तो हम अपने आँखों पर पट्टी बाँध लेंगे कि नहीं, हमें फल को देखने से, खाने से कोई फ़ायदा नहीं है, हमें तो उपवास रहना है आज। तो उस फायदा, उस वृक्ष को लगाने का फल ही क्या हुआ? ज्ञान ने जिस सत्य को दर्शाया, आप उस सत्य को अनुभूत नहीं करना चाहते हैं तो बौद्धिक धरातल पर उसका केवल रसास्वादन ले लेने से आप अपने को कृतार्थ समझते हैं तो ये तो दुर्भाग्य है। यदि अपने प्राणेश्वर को अपने आत्मिक चक्षुओं से आपने नहीं देखा तो मैं यही कहूँगा कि आपकी वाणी का चिंतन भी व्यर्थ चला गया। Veda ने क्या कहा है? यह तत्न Veda की ऋचा करिष्यत। यदि तुमने उस परमात्मा को नहीं जाना तो मात्र ऋचाओं को पढ़ करके क्या करोगे? Veda देखिए डिंडिम घोष के साथ क्या कहते हैं? तमे विदित्वात् मृत्युमेत न अन्य पंथा विदति अयनाय। उस परमात्मा को प्रत्यक्ष रूप से देखा नहीं, जाना नहीं, तो मृत्यु के बंधन से तुम कैसे छूट सकते हो? हमारे लिए तो राज्य ने कितना सरल मार्ग दे दिया है कि हम प्रतिदिन घर बैठे दो घंटे का भी सच्चे हृदय से ध्यान कर लें, प्रेममयी एक घंटे की भी चितवनी कर लें, शरीर और संसार से परे हो जाएँ, तो देखिए आपकी सुरता परम धाम के पच्चीस पक्षों में युगल स्वरूप के नख से सिख तक के श्रृंगार में आनंदमयी मग्न हो जाती है। आप उन योगियों को देखिए जो हिमालय की गुफाओं में बैठे हुए हैं, जिन्होंने कितने जन्म गंवा दिए हैं, हजारों वर्ष, सैकड़ों वर्ष समाधियां लगाते लगाते थक गए, लेकिन निराकार को पार नहीं कर पाए। निराकार के उस अथाह मोह, मोह सागर में, अंधकार में भटक गए। और हमें तो सीधे कहा जाता है कि हद पार बेहद है, बेहद पार अक्षर, अक्षर पार वतन है। सीधे निराकार को पार कर बेहद मंडल में प्रवेश करते हैं, बेहद के बाद परम धाम में प्रवेश करते हैं और सब कुछ देख लेते हैं। और उस परम धाम को हमें कहाँ देखना है? अपनी आत्मा के धाम हृदय में। मैं ये नहीं कहता कि स्थूल शरीर के अंदर देखिए, भावात्मक रूप से आपको ये स्थूल शरीर का भाव होगा, लेकिन जब प्रेम में डूब जाएँगे तो आपको लक्ष्य निर्धारित होगा परम धाम में। जैसे जब तक आप ज्ञान दृष्टि से चितवनी कर रहे हैं तब तक आपको शरीर का आभास होगा, लेकिन जैसे जैसे आपकी चितवनी गहराती जाएगी आपको शरीर का आभास ही नहीं रहेगा। आपके लक्ष्य में आपकी आत्मा होगी और आत्मा का लक्ष्य परात्मा है, परात्मा का प्रतिबिंब स्वरूप आत्मा है और आत्मा के धाम हृदय में आपका पूरा परम धाम प्रकाशित होने लगेगा। तो आप यह मत समझिए कि मैं आपको वेदांत की भाषा में कह रहा हूँ कि आप अपने छाती में ध्यान कीजिए, लक्ष्य रखिए, क्योंकि हृदय स्थल में क्या है? जीव। जीव के ऊपर क्या है? हमारी आत्मा। आत्मा क्या है? परात्मा का प्रतिबिंब है। तो जब हम चितवनी करते हैं तो इस संसार से परे होने का प्रयास करते हैं। चौदह लोक अष्टावरण युक्त इस ब्रह्मांड से परे मोह सागर को पार करते हैं, बेहद को पार करते हैं। ये तो ज्ञान दृष्टि चितवनी है, हम प्रत्यक्ष रूप से तो पार नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि ये तो अनंत है, मोह सागर भी अनंत है। जैसे समुद्र में असंख्य पानी के बुलबुले उगते रहते हैं, डूबते रहते हैं, उसी तरह से हमारे चौदह लोकों जैसे असंख्य चौदह लोक के ब्रह्मांड मोह सागर में पैदा होते हैं और विलीन हो जाते हैं। तो हम एक घंटे में कैसे इस मोह सागर को पार कर सकते हैं? हाँ, संकल्प बल से, ज्ञान और प्रेम में डूबकर हम संकल्प बल से मोह सागर अर्थात प्रकृति के सूक्ष्मतम स्वरूप को पार कर गए। हमने लक्ष्य लिया था अपनी आत्मा के हृदय। उस समय तक जब तक ज्ञान की धारा बह रही थी हमारे अंदर, तब तक हमें अपने शरीर का कुछ कुछ आभास हो रहा था, लेकिन जो अंतः में भाव है कि हम आत्मा के हृदय में देखना है, क्योंकि प्रेम की अभिव्यक्ति हृदय से होती है, तो क्या होगा? वही भाव आत्मा के अंदर समाहित हो जाएगा। अन्यथा नक्शे का जब हम भाव लेते हैं तो जो कागज पर नक्शा बना होता है उसमें लकीरें दिखाई देती हैं। तो हम ये सोचें कि ये काल माया है, योग माया है, तो, तो नक्शे पर हमारा ध्यान चला गया। नक्शे का जो ज्ञान है कि ये काल माया है, योग माया है, ये परम धाम है, आप संकल्प बल से उसमें डूबते रहिए और भाव रखिए कि मूल मिलावा हमारे हृदय में बसता है, पच्चीस पक्ष हमारे हृदय में बसते हैं, युगल स्वरूप हमारे हृदय में विराजमान है। धीरे धीरे ये संसार का पर्दा स्वतः ही हट जाएगा, स्थूल शरीर से आपका कोई संबंध नहीं रहेगा और आपकी आत्मा अपने धाम हृदय में विराजमान अपने प्राणेश्वर का दीदार कर लेगी। रात को सोने से पहले भी दर्शन करके आ जाइए, सवेरे भी जी भर कर दर्शन कीजिए, तो डरने का कोई भय नहीं रहेगा। इसलिए इसी प्रसंग में महामती जी की आत्मा ने एक बात कही है, साथ चले जो न चलिया ताई लगसी आग दोजक। यदि किसी को कह दिया जाए तुम धाम चले जाओ नहीं तो तुम्हें दोजक में जलना पड़ेगा, तो वो सोचेगा कि भाई दोजक में जलने से तो अच्छा है कि मैं जिंदा रहूं, मैं क्यों मरूं। यहाँ शरीर से मरने को नहीं कहा जा रहा है, मन से मरने को कहा जा रहा है। धाम चलने का तात्पर्य है संसार से अपनी सुरता को हटाकर परम धाम में प्रवेश करना, यह धाम चलना है। आत्मदृष्टि से संसार को हटा देना और आत्मदृष्टि से अपने प्राणेश्वर को, अपने निज घर को देखना ही धाम चलना है। स्थूल अर्थ में हम ये मानते हैं कि शरीर का त्याग धाम गमन है। सूक्ष्म अर्थ यह है कि स्थूल शरीर तो पैदा हुआ है, हर क्षण इसमें क्षीणता आ रही है, क्योंकि क्षण ब्रह्मांड में प्रत्येक स्थूल वस्तु प्रति क्षण विनाश को प्राप्त हो रही होती है, सृजन और विनाश चलता रहता है। हम आज से दस साल पहले हमारे चेहरे में कुछ और आकृति थी, आज कुछ और है, आज के दस साल के बाद कुछ और परिवर्तन हो जाएगा, हर क्षण तो परिवर्तन हो रहा है, इसलिए तो इसको क्षर का ब्रह्मांड कहते हैं। लेकिन जो हमारी आत्मा है, हमारा चैतन्य, उसमें किसी तरह का परिवर्तन नहीं होगा। ये अनादिकाल से है, अनंत काल तक रहेगा। और ये हमारी आत्मा अक्षरातीत की प्राणेश्वरी है, अर्धांगिनी है, हृदयेश्वरी है, सर्वेश्वरी है। जब हम उस स्वरूप में अपने प्राणेश्वर को देखेंगे तो संसार अपने आप हमसे तिरोहित हो जाएगा, हट जाएगा। हम किसको पालेंगे? अपने धामधनी को पालेंगे। और इसमें जाने का अधिकार सबको है। तब भी ये बात कही जा रही है, साथ चले जो ना चलिया ताई लगसी आग दो जख, तलफ तलफ जीव जायसी जिन जानो या में सब। हे साथ जी, इस बात में कोई संशय नहीं रखिए कि जो अब धाम नहीं चलेगा, धाम नहीं चलेगा तात्पर्य जो चितवनी नहीं करेगा, जो सुंदर साथ वाणी पर कर भी चितवनी नहीं करेगा, अपनी आत्मा के धाम हृदय में अपने प्राण वल्लभ का दीदार नहीं करेगा, उसको तड़प तड़प कर जीव छोड़ना पड़ेगा। अब सोचिए कितना कष्टकारी है। सुंदर साथ कहते हैं ना, चितवनी करने न करने से क्या नुकसान हो जाएगा। हम चितवनी नहीं करें तो भी तो हमें परम धाम मिलेगा ही, क्योंकि हम वाणी पढ़ते हैं। वाणी क्या कह रही है? तलफ तलफ जीव जायसी जिन जाम नो यामे सक। और इसको क्या है, जो साथ चले जो ना चलिया है ताए लगसी आग दोजक। जो चितवनी नहीं करेगा उसको प्रायश्चित की अग्नि में चलना पड़ेगा और उसको तड़प तड़प कर शरीर छोड़ना पड़ेगा। इस बात में कोई भी संशय नहीं है, क्योंकि हमारे जीव से गुनाह अवश्य हो रहे हैं। ऐसा कोई सुंदर साथ नहीं है जिसे गुनाह न होता हो, अपराध न होता हो। आप देखिए, युधिष्ठिर जैसे सत्यवादी तो हम बन नहीं सकते, किंतु युधिष्ठिर से भी महाभारत के युद्ध में झूठ बोल, बोला गया पांडव सेना की रक्षार्थ, और वो उस समय एक धर्म ही था, किंतु उसके बल से उनके पैर का अंगूठा गल गया और थोड़े समय के लिए युधिष्ठिर को भी नरक का दर्शन हुआ। युधिष्ठिर जैसा सत्यवादी धर्मात्मा यदि स्वर्ग जाता है, वैकुंठ भी प्राप्त नहीं होता, तो हम वैकुंठ से भी परे, बेहद से भी परे परम धाम का दावा करते हैं, किंतु हम तो प्रतिदिन झूठ बोला करते हैं। युधिष्ठिर ने तो जीवन में एक बार झूठ बोला, वो भी योगेश्वर श्री कृष्ण के दबाव से, पांडव सेना की रक्षा के लिए, क्योंकि उस समय संकट आ पड़ा था। यदि वो झूठ नहीं बोलते तो आचार्य द्रोण के प्रहारों से पांडव सेना उसी दिन समाप्त हो गई होती, फिर अधर्म का राज्य होता। इसलिए श्री कृष्ण ने कहा कि युधिष्ठिर व्यक्तिगत हित को तिलांजलि देकर सारी पांडव सेना की रक्षा के लिए, ताकि युधिष्ठिर की विजय होगी तो धर्म बचेगा, अन्यथा दुर्योधन की विजय होने पर अधर्म का राज्य हो जाएगा। तुम धर्म रक्षार्थ एक बार झूठ बोल दो, ये झूठ नहीं होगा, धर्म होगा, सत्य होगा। और हम सुंदर साथ यदि आत्मचिंतन करें तो हम जीवन में कितनी बार झूठ बोलते हैं। उस न्याय की कसौटी पर तो हमको स्वर्ग कभी नहीं मिलना चाहिए, वैकुंठ तो अलग, बेहद अलग, परमधाम की तो हमें कल्पना भी नहीं करनी चाहिए। लेकिन जब हमारे जीव से गुनाह हो रहा है तो इस प्रकृति की मर्यादा के अनुसार तन छूटने से पहले हमको प्रायश्चित के स्वरूप कष्ट मिलेगा। किंतु यदि हम प्रतिदिन चितवनी करते हैं, प्रतिदिन युगल स्वरूप के चरणों का ध्यान करते हैं, नख से सिख तक की शोभा को जा देखते हैं, तो ये हमारा प्रतिदिन धाम में प्रवेश होता है। धाम कहाँ है? ऊपर तले अर्श न कया, अर्श कया मोमिन कलोब। यहाँ एक बात कही जा सकती है कि मोमिन का दिल ही परम धाम है, तो मोमिन तो परम धाम है, तो यहाँ कौन है? परात्मा का प्रतिबिंबित हो तो आत्मा के रूप में आए है। वाणी में स्पष्ट कहा है, तुम आइया छल देखने, भील गई मैं छल। परम धाम की ब्रह्मात्माएं ही तो सुरता से आई हैं और उन्होंने अपनी आत्मा के रूप में जी के ऊपर बैठकर खेल को देखा है। इसलिए यहाँ परात्मा का भी तन धनी के चरणों में है और आत्मा का तन भी धनी के चरणों में है। दो तन तले कदम के। यहाँ भी राज्य हैं, हमारी आत्मा के धाम में हृदय में विराजमान है, परम धाम में मूल मिलाप में विराजमान है, वहाँ नूरी स्वरूप से विराजमान है, यहाँ आवेश स्वरूप से विराजमान है। और मार्फत की दृष्टि से हम हर आत्मा के धाम हृदय में विराजमान है। हकीकत की दृष्टि से आवेश स्वरूप से महामती जी के धाम हृदय में विराजमान होकर उन्हें अपनी सारी शोभा देकर जागनी लीला कर रहे हैं। और इसलिए हमें अपने अतीत को याद करना होगा। हम कहाँ के रहने वाले हैं? परम धाम के। किस लिए आए हैं? संसार को देखने के लिए आए हैं। तो हमारी पहली लीला कहाँ से शुरू होती है? ब्रज से। नेक बसे हम ब्रज में। ब्रज हमारा लक्ष्य नहीं है। ब्रज लीला में आकर ग्यारह वर्ष बावन दिन तक हमने लीला की है। नेक बसे हम ब्रज में, नेक बसे रास माह। ग्यारह वर्ष बावन दिन तक ब्रज की लीला में निद्रा में हमने अपना समय गुजारा, क्योंकि माया की झलक हमें दिख, देखनी थी। अक्षर को प्रेम की लीला का विलास दिखाने के लिए अब रास में ले जाते हैं।
दोनों की इच्छा पूरी कर दी। ब्रह्मसृष्टियों को ग्यारह वर्ष बावन दिन में माया दिखाई, अक्षर की आत्मा को परम धाम की लीला का विलास दिखा दिया। प्रेम का विलास क्या होता है, ये महारास के अंदर दिखाया, जिसमें सागर अपनी लहरों के साथ जैसे क्रीड़ा करता है। प्रेम, आनंद, सौंदर्य, एकत्व का सागर अपनी अभिन्न स्वरूपा आत्माओं के साथ क्रीड़ा करने लगा। अक्षर की आत्मा ने ये लीला कभी नहीं देखी थी। अक्षर ब्रह्म की विशेषता क्या है? जन्म आदि यस्य, जिससे सृष्टि की उत्पत्ति, पालन और संहार हो। यही तो अक्षर ब्रह्म की लीला है। अनंत ब्रह्मांडों का सृजन जिनकी स्वाभाविक लीला है। कोट ब्रह्मांड नजरों में आवे, खिन में देख के पल में उड़ावे, ये उनकी लीला है। प्रेम की माधुरता उन्होंने नहीं देखी है। प्रेम का माध-, माधुर्य क्या होता है ये तो भुक्त भोगी ही जान सकता है। आप सोचिए, एक चक्रवर्ती सम्राट जब अपने राजमहल में होता है, उसके सामने बड़े-बड़े मंत्री बैठे होते हैं, सेना बैठी होती है, वो हंसी मजाक नहीं कर सकता। किंतु एक उसका दूसरा रूप होता है जब अपने बच्चों के साथ खेल रहा हो, पत्नी के साथ हंस बोल रहा हो, वो प्रेम का स्वरूप होता है। उसका सत्ता का रूप समाप्त हो गया होता है। जो अक्षर, जो अक्षरातीत की ही सत्ता का स्वरूप है, उसने प्रेम की माधुरता का अनुभव नहीं किया था। और महाराष्ट्र में दृष्टिगोचर हुआ कि अक्षरातीत सखियों के सिर में जड़े हुए जो फूल होते हैं, गिर जाने पर स्वयं उठाकर उसमें लगाते हैं, उनके वस्त्र आभूषणों को संवारते हैं, तरह तरह की लीलाएं करते हैं। अक्षर की आत्मा प्रेम की इस माधुरता को देखकर मंत्रमुग्ध हो जाती है, भूल जाती है कि मैं कहाँ देख रहा हूँ। आप सोचिए, वो एक लीला का, हम-, हमारी लीला का एक पड़ाव है। हमारी अनादि लीला, अखंड लीला अनंत काल से परम धाम में होती रही है और होती रहेगी। लेकिन ब्रजरास और जागनी के तीन खेल बनाए गए, जिसमें पहली बार ब्रज में हमारा आगमन हुआ। उस लीला में माया की नींद, पूरी निद्रा में हमने स्वयं को पाया। उसके पास आधी निद्रा और आधी जागृति में रास को देखा, जो इस संसार से अलग था। घरती तीत ब्रह्मांड ते अलको ते तारतम्य की दो निर्धार। सारा संसार आज रास की बात करता है, लेकिन उसको ये नहीं पता कि महारास हुई कहाँ। किंतु Tartam-Vani के प्रकाश में आज इस जागनी के ब्रह्मांड में हम हैं। जागनी के ब्रह्मांड में हम जानते हैं कि वास्तव में हम हैं कौन। जान दृष्टि जागते हैं, लेकिन व्यवहार में हम जागनी को चरितार्थ नहीं कर पा रहे हैं। और इसके लिए ब्रजरास की आवश्यकता है। ब्रजरास से शिक्षा लेने की आवश्यकता है। ब्रजरास <clears throat> में ध्यान लगाने की आवश्यकता नहीं है। क्यों? क्योंकि बिना प्रेम के जागृति नहीं हो सकती।
वाणी में स्पष्ट कहा गया है, एणे पगले आपना चलिए, पगला एले प्रमाण सुंदर साची। इसका अर्थ क्या है? ब्रज में संसार में रहते हुए भी हमने संसार को भुला दिया था। उसी तरह से जागने के ब्रह्मांड में, जैसे ब्रज में गोपियां घर का सारा काम कर, करती हैं, सारा ध्यान किस पर है? कृष्ण पर, कि हमारा कन्ना शाम को आएगा, बछड़ों के साथ आएगा, फिर हम उसको देखने जाएंगे, उसको मक्खन खिलाएंगे या यमुना तट पर जाएंगे। काम शरीर कर रहा है यंत्रवत, उनका ध्यान कृष्ण के पास है। संसार में रहते हुए भी संसार से अलग रहेंगे। सो घर सहजे आइया जाको वेदे कहे आगम। ब्रज की गोपियों ने क्या किया? सो सुन, ब्रज की सुंदरी पायो सहजे सुगम, सोरस ब्रज की सुंदरी पायो सुगम, सो सहजे घर आइया जाको वेदे कहे आगम। जिस निराकार को वेद ने अगम कह दिया कि कोई भी मनुष्य, कोई भी योगी महात्मा बिना परब्रह्म की कृपा की इस मोह सागर को पार नहीं कर सकता, उसको सरलता पूर्वक गोपद बच, गोपद बच का अर्थ क्या होता है? गाय का बछड़ा जब धरती पर दौड़ता है तो उसके पैर से खूर बन जाता है, गड्ढा, पैर के खूर से गड्ढा बन जाता है। और जब उसमें बरसात का पानी आ जाए तो उसको कहते हैं ये गोपद बच्च, ये भवसागर। उस जल को कहेंगे भवसागर। और गड्ढा क्या हो गया? गाय के बछड़े का खुर तो ऐसे ही छोटा होता है, मैं समझता हूँ कि एक दो इंच से ज़्यादा नहीं होगा। एक दो इंच गड्ढे को में स्थित जल को भवसागर कहा गया। वह भवसागर जिसमें हमारे चौदह लोकों जैसे असंख्यों चौदह लोक के ब्रह्मांड पानी के बुलबुले की तरह पैदा होते हैं और डूब जाते हैं। आज तक जिस भवसागर का कोई और छोर नहीं बता पाया, जहां बड़े बड़े ऋषियों का ज्ञान मौन हो गया कि निराकार का मंडल क्या है, कोई नहीं जान पाया, उसको गोपद बच कहा। और गोपद बच को पार करना कितना मुश्किल है, सरल है। एक कदम इधर डाला, एक कदम उधर, किसके बल से? केवल प्रेम के बल पर। आज हम चौपाइयों को याद कर लेते हैं, लेकिन हमारे पास ब्रज की गोपियों जैसा प्रेम नहीं है। चार विद्वान एक जगह बैठ नहीं सकते, चार महात्मा एक जगह प्रेम से वार्ता नहीं कर सकते, बैठकर खा नहीं सकते। मंच पर चार विद्वान बैठे हों तो चारों का मुंह चार दिशा में होने लगता है। क्यों? क्योंकि हमारा हृदय शुष्क हो गया है। हमारे अंदर ही प्रेम का सागर नहीं उमड़ता, प्रेम की शीतल सरिता में हम स्नान नहीं करना चाहते हैं। ईर्ष्या, द्वेष, घृणा का ज्वालामुखी हमारे अंदर धधकता रहता है और वो हमें जलाता रहता है। हम चौपाइयाँ जरूर बोलते हैं, चौपाइयाँ जरूर गाते हैं, चौपाइयों पर भाषण प्रवचन अवश्य देते हैं, किंतु आत्मसात हम नहीं करते। उन ब्रज की गोपियों को देखिए जिनको कहीं से शिक्षा नहीं मिली थी, उनको कोई गुरुकुल में कोई पढ़ाने वाला नहीं था, उनको किसी ने वेदांत नहीं पढ़ाया, वेद का कोई मंत्र उनको याद नहीं था, अनपढ़ ग्वालिनें थी। वो गाय का दूध दूहना, मक्खन बनाना, मथुरा जाकर बेचना, यही उनका व्यवसाय था। वो कोई कुलीन घरे की ब्राह्मण की ऋचा का पाठ करने वाली कोई महिलाएं नहीं थी। अनपढ़ ग्वालिनों ने वो कर दिखाया जो बड़े बड़े Veda ओं की ऋचाओं का चिंतन करने वाली अपाला, घोषा जैसी, मदालसा जैसी ब्रह्मज्ञानी महिला नारियां नहीं कर पाई थी। गार्गी जिस लक्ष्य को नहीं पहुंच पाई, जिसने याज्ञवल्क्य को हरा दिया था शास्त्रार्थ में, उस लक्ष्य को पाया ब्रज की गोपियों ने। क्यों? वो केवल ब्रह्म के अंदर पहुंची। किसके बल पर? प्रेम के बल पर। हम प्रेम की बात जरूर करते हैं। प्रेम प्याला मैं भर भर पीऊं, त्रैलोकी चाक छकाऊं, चौदह भवन में करूं उजाला, फोड़ ब्रह्मांड पीऊ पास न जाऊं। हम संसार को प्रेम का क्या संदेश देंगे? हमारे तो प्रातः से लेकर रात्रि तक झगड़ों में ही समय बीत जाता है। क्या हम अपने नष्ट होते हुए समय के बारे में कभी सोच रहे हैं कि हमारा हर पल कितना कीमती है? और इस कीमती समय को राज्य की चितवनी में न लगाकर, सबके लिए वाणी का द्वार खोलने के महान कार्य में न लगाकर, आपस में लड़ लड़कर, दूसरों की निंदा करके, दूसरों से घृणा करके अपना हम कितना अहित कर रहे हैं। संसार तो मूर्ख है, किंतु हम तो महामूर्ख कहलाने के अधिकारी हैं। आज परम धाम का ज्ञान आने के बाद हमारे पास चितवनी के लिए समय नहीं है। हम दूसरों को आत्मिक दृष्टि से देख नहीं सकते। हमारे अंदर तो जातिवाद, क्षेत्रवाद, प्रांतवाद की ज्वाला धधक रही होती है। हम गुट बनाकर बैठ जाते हैं। अरे वो नेपाली है, वो गुजराती है, वो पंजाबी है, वो यूपी का है, बिहारी का है, वो गरीब है, देखो मैं ही हूँ। आप सोचिए, आप किसके लिए आए हैं इस संसार में? आप Tartam-Vani किसके लिए पढ़ते हैं? आप यदि चितवनी नहीं कर सकते, सबको प्रेम की दृष्टि से देख नहीं सकते, अपने हृदय में प्रेम नहीं भर सकते, तो इन्हीं में अपने सारे जीवन को क्या खो देंगे? हम चौपाइयाँ केवल पढ़ लें और चौपाइयों को केवल दूसरों को सुना दे तो कोई लाभ नहीं है। वाणी कह रही है, साथ चले जो न चलिया है तय लगसी आग दोजक।
सब सुंदर साथ को चितवनी करनी पड़ेगी और जो नहीं करेगा उसको दोजख की अग्नि में जलना पड़ेगा। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये वाणी कह रही है। और आपको लक्ष्य कहाँ निर्धारित करना है कि नेक बसे हम ब्रज में, नेक बसे रास माए, आ, आगे तो धाम आइया, अब तो आंखें खुल जाए। अब हमारे लिए परम धाम के 25 पक्षों का ज्ञान राज्य ने परिक्रमा ग्रंथ में दे दिया है। सागर श्रृंगार के रूप में सात बार नख से सिख तक अपना वर्णन करके दे दिया है कि देखो मैं कैसा हूँ, मेरे होठ कैसे हैं, मेरे गाल कैसे हैं, मेरी नासिका कैसी है, मेरा माथा कैसा है, मेरा हृदय कमल कैसा है, मेरी हथेली कैसी है। श्रृंगार में एक प्रकरण आता है, कलश श्रृंगार तीन कलश वर्णन विरहारस। उसमें महामती जी की आत्मा बिलख बिलख कर कहती है कि मेरे प्राणेश्वर अक्षरातीत, वो भी क्या समय था कि मैं आप, आपके चरणों को अपने हाथों में रखकर निहारती रहती थी। मैं जी भर कर आपके मुखारबिंद का रसपान करती रहती थी। एक पल भी अलगाव नहीं होता था, लेकिन माया के इस संसार में हम कुछ नहीं आपको देख पा रहे हैं। कहीं वो दूर नहीं है, शहरक से नज़दीक है। हम भी बार बार पाठ करते हैं तो ये चौपाई पढ़ लेते हैं, हक नज़दीक शहरक से, लेकिन इसकी अनुभूति तो हम नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि हम तो अपने सिर पर ईर्ष्या, द्वेष, घृणा का ऐसा कूड़ा करकट ढो रहे हैं जिसमें हमारे जीवन का हर पल बीता जा रहा है। आप सोचिए, हमारा लक्ष्य तो क्या होना चाहिए कि रात्रि सोने से पहले अपने आराध्य को, अपने सर्वेश्वर को, अपने प्राणेश्वर को जी भर करके देख लें और उस याद में सो जाइए। सवेरे उठने के बाद किसी से बात करने से पहले एक बार और कर लीजिए, फिर देखिए आप घर का सारा काम काज करते हुए भी ऐसे बने रहेंगे जैसे ब्रज की गोपियां। ब्रज की गोपियों को शिक्षा नहीं मिली थी, उनको नहीं कहा गया था कि संसार से छोड़कर राज्य के प्रेम में जुड़ो, किंतु उनके परम धाम के मूल संबंध ने उनको विवश किया कि अनपढ़ होते हुए भी हर पल अपने को राज्य से जोड़ा रखा। उनके सामने कृष्ण का मोहक रूप था, था तो पंचभौतिक ही, कोई योग माया का नूरी तन भी नहीं था, परम धाम का अनंत सौंदर्य वाला रूप नहीं था। हाँ, राज्य का आवेश उस तन में लीला कर रहा है, अक्षर की आत्मा है। कृष्ण की मधुर मुस्कान, मधुर सौंदर्य, मधुर लीला गोपियों को क्या पूरे ब्रजमंडल को पागल बनाई हुई है। आपके लिए तो राज्य ने अष्टपहर चौसठ घड़ी कैसे राज्य में डूबे रहना है, आपको अष्टपहर की लीला दे दी है। आप सोचिए, आप किसी भी समय हौज कौसर के अंदर जल क्रीड़ा कर सकते हैं, यमुना जी के सात घाटों में भ्रमण कर सकते हैं, पश्चिम की चौगान में क्रीड़ा कर सकते हैं, फूलबाग नूरबाग में घूम सकते हैं, मानिक पहाड़ के हिंडोलों का रसपान कर सकते हैं, पुखराज की चांदनी पर का आनंद ले सकते हैं, रंगमहल की चांदनी का आनंद ले सकते हैं। जहाँ इच्छा हो वहाँ के दृश्यों में डूबिए। हर पल अपने प्राणेश्वर के साथ अपने को आत्मसात कीजिए। और यह भी सोचिए, गोपियां कहती हैं, परम धाम की आत्माओं की बात छोड़िए, Veda ऋचाएं और प्रतिबिंब की सखियां जिनका संबंध इस क्षर जगत से और बेहद से है, वो उद्धव को कितना फटकार लगाती है कि उद्धव तू शुष्क ज्ञान जो हमारे साथ बखान रहा है, यह तू अपने ज्ञान की पिटारी ले जा। जिस कृष्ण का तू योग बताता है कि उन्होंने कहा है कि इस योग साधना करो, वह तो हमारे पास रहता है हर पल। किसके बल पर कहा? प्रेम के बल पर कहा। आपको चितवनी की प्रेममयी साधना करनी ही पड़ेगी। यदि आप सोचते हैं कि संसार में हमें दुख न हो, दुख से निवृत्ति के लिए आप क्या करते हैं? वही कुनैन की टिकिया का जो मंत्र है जो तीन सौ सालों से बताया जा रहा है, मेहर सागर का गोटा पढ़ लेते हैं। मैंने एक सुंदर साथ से पूछा कि भाई इस आश्रम में कुछ चर्चा वाणी क्यों नहीं होती? तो कहते हैं कि मेहर सागर का पाठ कर लिया जाता है। अरे भाई, मेहर सागर का भाव नहीं समझे, केवल मेहर सागर की चौपाइयाँ पढ़ लेंगे तो मेहर कैसे हो जाएगी? आप मेहर सागर के बदले तो आप करोड़पति बनना चाहते हैं, अपनी गाय भैंसों का दूध बढ़ाना चाहते हैं, धन संपदा मांगना चाहते हैं। राज्य के आठों सागरों का सुख तो आप मांग ही नहीं रहे हैं। राज्य के आठों सागरों का सुख यदि मांगना चाह पाना चाहते हैं, आप मांगते हैं तो जिसके आठ सागर है उसी को अपने हृदय में बसाइए। वो तो आपके हृदय में बसा ही है, अनादि काल से बसा है, अनंत काल तक बसा रहेगा, किंतु आपको दिख नहीं रहा है क्योंकि उसका बसना मार्फत की दृष्टि से है। जैसे बर्फ को बर्फ ही कहेंगे, पानी नहीं कहेंगे, जब है एक ही पदार्थ। जैसे अंग्रेजी में कहेंगे आइस को हम वाटर नहीं कह सकते हैं, लेकिन जल को जब घनीभूत किया जाएगा तो वह बर्फ है, बर्फ को द्रवीभूत किया जाएगा तो जल है। मार्फत के दृष्टि से अनादिकाल से परात्म के हृदय में अक्षरातीत की लीला है, अक्षरातीत का धाम है, अक्षरातीत का निवास है। और उसके प्रतिबिंब सिर्फ आत्मा में भी सिफत ऐसी कहीं मोमिन की जाके अक्स का दिल अर्स, हक सुपने में भी संग कहीं रूहें इनवित अरस बरस। परात्म के दिल में है तो आत्मा के दिल में भी है, लेकिन तो मार्फत के दृश्य है। हकीकत में चरितार्थ कब होगा, या अर्थात हमें अनुभव में कब आएगा? जब हम चितवनी करेंगे। चितवनी नहीं करेंगे तो हमें कुछ प्राप्त नहीं होगा। जैसे पानी में आग है, किंतु किस रूप से? कारण रूप से। उस पानी को आग पर बुझाएंगे तो आग बुझ जाएगी।
किंतु उस पानी में अग्नि तत्व है कारण रूप से। वैसे ही हम परम धाम की ब्रह्म सृष्टि ज़रूर हैं, किंतु वो बैठी तो जीव के ऊपर है। हम चितवनी नहीं करेंगे, हमारे अंदर काम क्रोध मद लोभ के विकार हमारे जीव पर हावी रहते हैं तो हमारी आत्मा जीव भाव को छोड़ नहीं पाएगी और परम धाम का सुख नहीं ले पाएगी। हमें अपनी आत्मा के धाम हृदय में परम धाम की शोभा का, लीला का, आनंद का कोई भी अनुभव नहीं हो पाएगा। हमारा आचरण संसार के जीवों जैसा ही बना रहेगा। तो इस अवस्था में हमें लगेगा कि हमारे आत्मा के दिल में राज़ी होते तो हम इतने पाप क्यों करते? क्योंकि हकीकत की दृष्टि से आने के लिए, जैसे मैंने अभी आपको कहा कि दहकती हुई अग्नि पर पानी के छींटे डालिए तो आग को बुझा देती है, किंतु उसी पानी में जो अग्नि तत्व है उसको हम निकाल लेंगे तो स्थिति दूसरी हो जाएगी। वैसे ही जब तक हम चितवनी नहीं करेंगे, हकीकत में हम अपने धाम हृदय में राज्य की अनुभूति नहीं कर सकते हैं। तब तक ऐसे लगेगा कि राज्य तो परम धाम में है। यह सोचना चाहिए कि परम धाम है कहाँ। परम धाम हमारे प्राण की भी नली से निकट है। यही तो सबसे बड़ी बात है। तारतम्य ज्ञान का सबसे बड़ा जो लाभ यही हुआ कि आज तक कोई जान नहीं पाया था। मनुष्यों ने भी यह प्रयास करने का प्रयास किया कि हम अपने हृदय में परमेश्वर को देखें। छांदोग्य उपनिषद इस में इस बात, इस बारे में बहुत अच्छी बात कही गई है। लेकिन कोई बिरला हो पाया जो परब्रह्म को निराकार से परे जाकर के देख पाया हो, बेहद में कोई कोई जा पाया। इसलिए हमें प्रेम का वो पुनीत मार्ग अपनाना है जो राजी ने बताया है। चितवनी की तरफ हम अपने कदम बढ़ाएँ। एक बात इसमें कही है इस चौपाई से पूर्व की चौपाई में, हम संग चलो सो ढील जिन करो, छोड़ो आज संसार। संसार की आशाओं को छोड़ दीजिए। कौन कह रहे हैं? महामती जी कह रहे हैं। मैंने कितने सुंदर साथ को सुना है कि कहाँ Prannath जी ने कहा है कि चितवनी करो। ये क्या कह रहे हैं? हम संग चलो सो ढील जिन करो, छोड़ो आज संसार। श्री जी कह रहे हैं कि जिसको मेरे साथ चलना है, मेरे साथ चलने का तात्पर्य है चितवनी करना। जो चितवनी करेगा वो वही श्री जी के पद कदमों कदम चलने वाला कहा जा सकता है। हाथी के कदमों कदम चलने का दावा कौन कर सकता है? जो वाणी का चिंतन करेगा, चितवनी करेगा, वही परम धाम की राह पकड़ेगा। और इसीलिए राज जी ने बार बार सावचेत किया है कि हम उस पुनीत मार्ग पर चलें। आज हमारा समाज आध्यात्मिक दृष्टि से सबसे पिछड़े समाजों में क्यों माना जा रहा है? आप देखेंगे कि चाइना नास्तिक देश है, वहाँ परमात्मा को मानने की स्वीकृति नहीं है, बहुत कम लोग मानते हैं, वो भी छिप करके।
संवैधानिक रूप से आप कोई धर्म ग्रंथ वहाँ प्रचारित नहीं कर सकते किसी भी कम्युनिस्ट देश में, किंतु वहाँ के भी लोग चोरी छिपे अब योग सीखने लगे, ध्यान करने लगे। अमेरिका जैसे भौतिकवादी देश में आप जाइए, प्रायः हर कार्यालय में एक कमरा बना होता है। कार्यालय का कोई भी कर्मचारी जब इच्छा हो उसमें जाकर बैठकर ध्यान करता है। और हम सुंदर साथ परम धाम के ध्यान का ज्ञान लेकर के अवतरित हुए हैं। और हम क्या करते हैं? हम आज भी उसी प्रक्रिया में उलझे हैं, उसी पारायण में उलझे हैं, उसी पाठ में उलझे हुए हैं। मैं नहीं कहता कि आप मत कीजिए, बच्चों से कराइए, पाठ कराइए, मेहर सागर का पाठ कराइए, और जो जो भी आपको अच्छा लगे पाठ कीजिए। किंतु जब आप पंद्रह वर्ष से ऊपर के हो जाते हैं तो उनको धाम की चितवनी में ले जाइए। हम संसार से प्रतिदिन विमुख हो जाया करें, विमुख होकर जी भर कर अपने प्राणेश्वर को एक बार निहार तो ले। निहारने का तात्पर्य क्या है? प्रेम विह्वल होकर के देखना। यदि हम 24 घंटे में एक घंटे भी राज्य के लिए नहीं दे सकते, आधे घंटे भी जी भर कर देखने के लिए नहीं दे सकते, तो हम कैसे ब्रह्मात्मा कहलाने का दावा कर सकते हैं? इसलिए आज आत्ममंथन की घड़ी है कि सुंदर साथ किस राह पर चल पड़ रहा है। इस प्रकरण में एक विशेष बात महात्मा जी के द्वारा कही जा रही है कि मैं आग देऊं तीन सुख को जो आड़ी करे जाते धाम। हमारी राह में सबसे बड़ी बाधा क्या है? हम संसारिक सुखों के पीछे ही तो भाग रहे हैं। गर्मी में बहाना कर लेंगे कि क्या करें, गर्मी हो रही है, अभी आज चितौनी नहीं करते हैं। जाड़े में बहाना कर देंगे, आज रजाई में बहुत अच्छा लग रहा है, चलो आज थोड़ा ज़्यादा सो लेते हैं, कल कर लेंगे। कभी बहाने कर लेंगे कि आज बहुत अतिथि आने वाले हैं, उनका स्वागत करना है। तो इसका तात्पर्य है कि राज्य सबसे गए गुजरे हैं। आपके पास अतिथियों के लिए, मित्रों के लिए, संगे संबंधियों के लिए समय है, राज्य के लिए समय नहीं। आपको कभी रजाई की गर्मी अच्छी लगती है, कभी वातानुकूलित कमरों का सुख अच्छा लगता है, कभी व्यंजन अच्छे लगते हैं, सैर सपाटे अच्छे लगते हैं। आपको राज्य के नक्श से सिख तक की शोभा क्यों नहीं अच्छी लगती? क्योंकि अभी प्रेम पैदा नहीं हुआ है। जब वो प्रेम पैदा हो जाएगा तो हमें केवल एक ही बात अच्छी लगेगी कि राज्य को देखने की चाहत के सिवा सब बुरा लगने लगेगा। उस संदेश सूरदास से पूछिए, जब उनके सामने राधा कृष्ण दर्शन देते हैं तो कहते हैं कि प्रभु आप ऐसी कृपा कीजिए कि मैं फिर अच्छा अंधा बन जाऊं। श्री कृष्ण पूछते हैं क्यों अंधा बन जाना चाहते हो? सूरदास कहते हैं कि प्रभु जिन नयनों से आप युगल स्वरूप को देख लिया, उन नयनों से अब संसार को देखने की इच्छा नहीं है।
आप बताइए, सूरदास के इन कथन को हम अंगीकार करें और आत्ममंथन करें कि सूरदास तो दुनिया के एक जीव हैं और हम तो परमधाम के ब्रह्मणी होने का दावा लेते हैं। हम सागर श्रृंगार को पढ़ते हैं, फिर भी हमारा सूना ये हृदय, मैं सूना क्या कहूँ, ये तो उस रेगिस्तान की तरह है जिसमें प्रेम का कोई फूल खिलता नहीं। हमारा हृदय उस वज्र की तरह, पत्थर की तरह है जिसको कोई पिघला नहीं सकता। तभी तो खांगड़ू कह करके अपने जीव को फटकारा है महामती जी ने। आप सोचिए, तीन सौ वर्षों से वाणी का अवतरण हो चुका है, अधिक समय बीत गए। आज हम सुंदर साथ संसार को परम धाम की चितवनी का मार्ग क्या बताएँगे, हम खुद नहीं करते हैं। हम घंटी घड़ियाल से आगे बढ़ना ही नहीं सीखे। दुख के साथ कहना पड़ता है कि संसार कितनी तेजी से बढ़ रहा है। दुनिया के अन्य पंथों में देखिए, लाखों लोग एक साथ बैठकर भले ही निराकार तक का ध्यान करते हैं तो क्या कर तो रहे हैं। हम सुंदर साथ तो अब अंगड़ाई लेने लगे हैं कि चितवनी करनी चाहिए, फिर भी अभी चितवनी के विरोध में समाज का एक बहुसंख्यक वर्ग खड़ा है। वो उन्हीं कर्मकांड पर ही ले चलना चाहता है, उसी को सब कुछ बताना चाहता है। वाणी क्या कह रही है? मैं आग देऊं तिन सुख को जो आड़ी करे जाते धाम, मैं पिंड न देखूँ ब्रह्मांड मेरे हृदय बसे श्यामा सा। इस चौपाई को यदि हम अंगीकार कर लें तो हमारे जीवन की धारा बदल जाएगी। महामती जी क्या कह रहे हैं? मैं पिंड न देखूँ ब्रह्मांड, न मुझे संसार देखना है, न शरीर देखे देखना है। मेरे हृदय में तो मेरे श्यामा श्याम रहते हैं, युगल स्वरूप रहते हैं, राज श्यामा रहते हैं। यह भावना यदि हर सुंदर साथ को हो जाएगा और जो चितवनी नहीं करते हैं उसके लिए इस प्रकरण में एक बहुत ही कठोर शब्द है, आप उसको सुनने का कष्ट कीजिए। यदि आप सुन लेंगे तो हो सकता है कि आपकी विवेक दृष्टि खुल जाए। जो न आवे सो जुदा होइयो। कितनी बात कही है। जो मेरे साथ धाम चलने की राह पर नहीं आता है, अर्थात जो मेरे साथ चितवनी नहीं करना चाहता है वो मेरे से अलग हो जाए, वो सुंदर साथ अपने को न लाए। जो न आवे सो जुदा होइयो, ना तो होसी बड़ी जलन। जो मेरे साथ रहता है और चितवनी नहीं करता है उसको बहुत पश्चाताप करना पड़ेगा। हम तो चले धाम को, तुम रहियो माहे करन।
महामती जी कह रहे हैं कि मुझे तो परम धाम देखना है। महामती जी के धाम हृदय में तो युगल स्वरूप बैठे हैं, लेकिन इन चौपाइयों को कहने का आशय क्या कि आने वाले समय में कोई ये न कह दे कि चितवनी की क्या आवश्यकता है। इसलिए जब महामती जी स्वयं चितवनी करते हैं, महाराजा छत्रसाल जी चितवनी करते हैं, परमहंस महाराज श्री रामरतन दास जी करते हैं, सरकार से चितवनी के शिविर लगाते हैं, तो कैसी नई परंपरा चलाई जा रही है कि चितवनी मत करो नहीं तो शरीर छूट जाएगा, चितवनी करने की क्या आवश्यकता है। कोई कहता है कि यहाँ चितवनी करने की क्या जरूरत है, हम तो परम धाम में ही चितवनी कर ले करेंगे। परम धाम में तो सामने राजी बैठे हैं, वहां चितवनी करने की क्या आवश्यकता है। जो सामने है उसको क्या देखना, बस काल माया के ब्रह्मांड में हमारे माया के चक्षु माया के संसार को देख रहे हैं। माया के नेत्रों को बंद करके आत्मचक्षु से अपने प्राणेश्वर को देखना है। चितवनी काल माया के ब्रह्मांड में होनी है। हाँ, यही बैठे बैठे परम धाम की शोभा को हमें अपने अंदर आत्मसात करना है, परम धाम की लीला में स्वयं को डुबोए रखना है और इस संसार से हमें परे हो जाना है। इसलिए महामती जी ने बहुत हम हमारे लिए कल्याणकारी मार्ग प्रशस्त किया है। हमें झकझोर झकझोर करके बता रहे हैं कि जो न आवे सो जुदा होइयो, ना तो होसी बड़ी जलन। हम तो चले धाम को, तुम रहियो माहे करन। तुम संसार में र, रलते रहना, एक दिन क्या होगा? यह सुंदर युवा शरीर शरीर एक दिन वृद्ध हो जाएगा, इसके बाल सफेद हो जाएंगे, कानों से सुनाई नहीं देगा, आंखों से दिखाई नहीं देगा, मौत की घंटी बजेगी और ये शरीर का पिंजरा अग्नि की लपटों के हवाले कर दिया जाएगा, कुछ नहीं बचेगा, सब कुछ यहीं का यहीं रह जाता है। आप देखिए कोरोना में कितने सुंदर साथ हमसे बिछुड़ गए, उनके पास करोड़ों की दौलत थी, दौलत यहीं रह गई। ऐसे ही संसार का हाल है। हम सारे संसार का धन भी इकट्ठा कर लेंगे, एक न एक दिन तो छूटेगा ही। क्यों नहीं हम ऐसा करते कि प्रतिदिन चितवनी में अपने को लगा देते तो क्या होगा, हम संसार में रहते हुए भी संसार से परे रहेंगे। हमारे पास करोड़ों की दौलत भी रहेगी तो कोई मोह नहीं रहेगा, एक ही आशा रहेगी कि हमारा प्रीतम हमारे सामने रहे। क्यों रहे दीदार बिन प्राण। ये खिलवत की चौपाई को अंगीकार कीजिए, इसको जीवन का मूल मंत्र मान लीजिए कि राज्य के दीदार बिना हमारा ये जीवन निरर्थक है। आप प्रतिदिन चितवनी कीजिए उन प्यासी आंखों की तरह जो अपने प्राणेश्वर को देखना चाहती है। आप ये बताइए, कृष्ण जिनमें परम धाम का आवेश भी नहीं, गोलोकी शक्ति है मात्र, गोलोकी शक्ति का आशय जो अखंड बेहद की शक्ति है, जिनके साथ वेद ऋचाओं ने और कुमारिकाओं के जीवों ने, प्रतिबिंब की सखियों ने, वेद ऋचा और प्रतिबिंब की सखियों ने जिनकी लीला की है। सात दिन गोकुल में लीला करने के बाद मथुरा चले गए होते हैं और उनकी आस में राधा सहित सारी गोपियाँ प्रतीक्षा करते करते बुढ़ापा गुजार देती हैं। सवेरे बैठ जाती हैं, टकटकी लगाकर देखती हैं कि शाम तक कब मेरा कन्ना आएगा, कब मेरा कन्ना आएगा। न जाने कितने बरस गए, बीत गए, उनकी सुनी आँखें पथरा जाती हैं। बुढ़ापे तक भी आस बनी रहती है कि कान्हा आएगा, एक दिन आएगा, ब्रज में आएगा, लेकिन वो आता नहीं है। इत कितना धैर्य है उनके पास, सारी उम्र गुजार दी कृष्ण की आस में। और हम सुंदर साथ तो दस पंद्रह दिन चितवनी करेंगे, आँख मूंदेंगे, हमारा मन शांत नहीं, मन में संसार का तूफान चला करता है। चितवनी के समय में भी हम दूसरों के अनिष्ट की बातें सोचते रहते हैं। घृणा का द्वेष, घृणा द्वेष का ज्वालामुखी हमारे अंदर उफल उबलता रहता है। और फिर कह देते हैं कि हम तो इतने दिन चितवनी के राजी नहीं मिले, अब छोड़ दो, चितवनी में कुछ नहीं रखा है। इसका तात्पर्य है कि हमारा प्रेम कच्चा है। हम परम धाम के ब्रह्ममुनि जरूर कहलाते हैं, हम उन ये प्रतिबिंब की वेद ऋचाओं से, प्रतिबिंब की सखियों से और वेद ऋचाओं से कोसों अभी पीछे हैं। ब्रह्मशिष्टियों की रहनी तो दूर की बात है। आप चितवनी में प्रतिदिन बैठिए, अब जिस दिन आपका मन शांत होगा, जिस दिन आपके हृदय में पूर्ण समर्पण की धारा प्रवाहित होगी, तो निश्चित है कि विरह के आँसू टपकेंगे और एक झलक अवश्य मिलेगी। यही झलक जब गहराती जाएगी तो आपको लगेगा कि आपके धाम हृदय में नख से सिख तक युगल स्वरूप विराजमान हो गए हैं। आज ये प्रचारित किया जाता है कि ब्रजरास में हमारी लीला है, उसको नहीं छोड़ना है, मत छोड़िए। लेकिन लीला में डूबने का समय अब नहीं है। उस लीला से शिक्षा लेनी है कि जागने के ब्रह्मांड में हमें युगल स्वरूप से प्रेम कैसे करना है। आज ब्रज की लीला का ध्यान करने की आवश्यकता नहीं है, रास की रामतों को ध्यान में करने की आवश्यकता नहीं है। किस तरह से संसार को छोड़कर गोपी ने अपना तन भी छोड़ दिया, कैसे योग माया में पहुँची, उनसे शिक्षा लेनी है कि उन्होंने तो शरीर छोड़ दिया, हमें तो केवल शरीर का मोह छोड़ने के लिए कहा जा रहा है। इस शरीर में हम चिपके हुए हैं, इस शरीर को सुंदर सुंदर वस्त्रों से, आभूषणों से हम सजाना चाहते हैं, अच्छे अच्छे भोजनों से इसको प्रसन्न करना चाहते हैं। आप कितने भी अच्छे भोजन कर लीजिए, मलमूत्र के रूप में तो वो दुर्गंध ही छोड़ेगा। आप अपने बालों में कितना भी वो लगाइए, ये केमिकल लगाइए, बाल जो सफ़ेद हो जाते हैं तो काले तो हो नहीं सकते, दिखते जरूर हैं।
आप शरीर को कितना भी सजा लीजिए, एक दिन तो बुढ़ापा आए, अवश्य आएगा, लेकिन आपकी आत्मा तो बूढ़ी नहीं हो सकती, आपकी परात्मा बूढ़ी नहीं हो सकती, आपका प्रियतम भी बूढ़ा नहीं हो सकता। आप उस स्वरूप से अपने को देखिए और संसार और शरीर से परे होकर अपने प्राणेश्वर को अपने धाम हृदय में बसाइए। यदि आप ऐसा कर लेते हैं तो आप धन धन होंगे। परात्मा जब जागृत होंगे तो आप एक शेर नहीं सवा शेर सूत काटने वाले माने जाएंगे। इसलिए अब आवश्यकता है कि जागनी ब्रह्मांड की लीला चल रही है और इस जागनी ब्रह्मांड की लीला में आप जागृत हो जाइए, ज्ञान से जागृत हो जाइए, चितवनी से पूर्ण रूप से जागृत हो जाइए और सारे संसार को यह संदेश दीजिए कि संसार के लोगों, उत्तिष्ठत जागृत प्राप्य पुरानी बोधयत, उठो जगो और परम तत्व को प्राप्त करो। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये मेरी बातें अच्छी लगी होंगी और सब सुंदर साहब तक इस संदेश को पहुंचाइए कि चितवनी हमारे जीवन का आहार है, चितवनी के बिना हमारा कोई कल्याण नहीं कर सकता। प्रणाम जी।